हेलो दोस्तों, नमस्ते, सलाम, राम राम। एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल
reaction baba में।
मेरा नाम है Ram and this side Money भाई। तो गाइज आज एक हम रिएक्शन करेंगे, मोहम्मद अली मिर्जा भाई का वीडियो है और हमने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं इनके, और मतलब मोमडन कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, पाकिस्तान से भी हैं और हम इंडिया से हैं, आपको पता ही है भाई लोग जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उनको नहीं पता हो तो। इनका एक वीडियो है Hazrat Sayyidina ABU ZER GHIFARI कौन थे, उनके बारे में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, मतलब रिएक्शन करेंगे, उन्होंने बताया है। और वीडियो का जो साइज, लेंथ साइज है वो काफ़ी लंबा भी है, मतलब हाँ डिटेल्स में बताया उन्होंने, बहुत अच्छी वीडियो है। इस वीडियो के लिए सीरियसली इतने सारे कमेंट हैं हमारे पास कि अगर हम सबके स्क्रीनशॉट्स लगाएंगे ना तो हमारे चेहरे ढक जाएंगे।
बहुत सारे
बहुत भाइयों ने बोल के रखा हुआ है, तो इसीलिए हमने सोचा क्यों ना इस पर वीडियो बनाई जाए। और थोड़े वीडियो बहुत भाई बोलते रहते हैं हमको इंस्टाग्राम पे, reactionbaba.official guys हमारे इंस्टाग्राम है, प्लीज़ वहाँ फॉलो कर लीजिए। बोलते रहते हैं कि भाई आप लोग डेली वीडियोज नहीं डालते हो, तो डेली वीडियो डालने का रीज़न ये है गाइज कि एक तो गर्मी बहुत है, फैन वैन बंद करके वीडियो बनानी पड़ती है, पसीने आ जाते हैं भयंकर वाले। कभी मौसम सही रहता है तो बनाते हैं और फ्री होते हैं किसी चीज़ से, तो हम आपके कमेंट्स के ज़रिए वीडियो बनाते हैं और अपने मन से कोई वीडियो नहीं बनाते।
सही बात।
मोहम्मद अली मिर्ज़ा भाई बहुत तगड़े इंसान है, बहुत मल्टीटास्किंग बंदे हैं।
एकदम औसम भाई।
तो आज इनका इसी पर रिएक्शन बना लेते हैं कि Hazrat Sayyidina ABU ZER GHIFARI कौन थे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को और साथ ही बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें।
लाइक कर दें सब्सक्राइब करें प्रेस कर
तो आज के रिएक्शन स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। Let's play guys.
Muawiya, तुम्हें दो लिबास और पेट भर के खाने से ज्यादा क्या चाहिए?
सही बात है, ये हर किसी को यही चाहिए।
अम्वाल गनीमत खलीफा और उनके मुतवल्लियों के पास क्या कर रहा है? अपनी जाती सरवत की तरक्की, इस भूखी उम्मत की खुशहाली या आबादी के लिए खर्च हो रहा है।
सर अबू ज़र गिफारी रदी अल्लाह तआला अन्हु के तो हालात बयान करने के लिए बड़ा पत्थर का दिल चाहिए, इतने सोज़ो गुदास वाली जिंदगी। हाँ, जामिया तिरमिज़ी में हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस नीली छतरी के नीचे अबू ज़र गिफारी से सच्चा इंसान कोई नहीं। कौन कह रहा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो खुद सादिक और अमीन। और जामिया तिरमिज़ी में एक और हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अबू ज़र गिफारी से बढ़कर कोई अहद वफा करने वाला और ज़ुहद में मेरी उम्मत में नहीं है। ये मेरी उम्मत में ईसा इब्ने मरियम की मिसल है अबू ज़र गिफारी। और ईसा इब्ने मरियम वो हैं जिनके बारे में रवायतों में आता है कि वो दुनिया से इतने ज़ाहिद थे कि वो बर्तन में पानी भी नहीं पीते थे, वो कहते थे ये दुनिया का माल है, अपने हाथों में पानी पिया करते थे, यानी दुनिया को 3 तलाकें दी हुई थी।
वाह।
तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाया मेरी उम्मत में सैयदना ईसा इब्ने मरियम की मिसल ज़ुहद में अबू ज़र गिफारी है। ये लफ्ज़ है अबू ज़र गिफारी, गफारी नहीं है लफ्ज़, गिफारी ज़ेर है और फा के ऊपर तशदीद भी नहीं है। तो अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम के लाडले असहाब में से थे। सही बुखारी में इनके कबूल इस्लाम का पूरा वाक़या मौजूद है। इन तक जब दावत पहुंची कि इस तरह एक पैगंबर आए हैं मक्के की सरजमीन में जिन्होंने दावा नबूवत किया, तो ये इन्होंने पहले अपने भाई को भेजा कि खैर खबर लेके आओ, तो उन्होंने बताया हाँ इस तरह एक शख्स है। फिर ये खुद रख्ते सफर बांध के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए मक्का शरीफ में। तो सही बुखारी में आता है कि ये गए यानी मक्का शरीफ में, अब डर भी रहे थे मैं, क्योंकि इनको पता था कि नबी अलैहिस्सलाम की मुखालफत भी बहुत ज़्यादा है, कि अगर मैं किसी से नबी अलैहिस्सलाम के बारे में पूछा तो हो सकता है मेरे साथ कोई ऐसी एक्टिविटी परफॉर्म ना कर दे। तो ये हरम मक्का में इन्होंने डेरा डाल लिया और कहते हैं मैं जितने दिन वहां रहा ना तो आबे जमजम ही पीता था। जब मेरी खजूरें ख़त्म हो गई, जमजम खाने का काम भी करता था और पीने का भी, जमजम ताकत वाला पानी।
ताकत वाला पानी।
तो कहते हैं सबसे पहले मेरी जिस शख्स से मुलाकात हुई वो सैयदना अली इब्न अबी तालिब थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम। तो कहते हैं हज़रत अली ने जब मुझे ऑब्जर्व किया ना तो मुझे अपने साथ घर ले गए कि परदेसी है, खाना शाना खिलाया, रात ठहराया। कहते हैं ना उन्होंने मुझसे पूछा कि किस लिए आए हो, ना मैंने उनको बताया। ये मैं आपको अखलाकियात बता रहा हूं कि दावत का काम कितना ठंडे करके करना पड़ता है। आप तो कहते हैं पहले दिन ही किसी को रफ़ुल यदैन शुरू करवा दें, इतना आसान नहीं होता ये। तो दूसरा दिन भी इसी तरह गुजरा, तीसरा दिन भी। तो 3 दिन के बाद अबू ज़र गिफारी ने खुद हज़रत अली पे एतमाद किया और उनको अंदाज़ा हुआ कि ये बड़ा, तो उन्होंने कहा मैं यानी और हज़रत अली ने भी एक्सपोज नहीं किया कि मैं नबी अलैहिस्सलाम के करीबी लोगों में से हूँ। तो उनका कि मुझे तुम एक अच्छे इंसान लगे हो तो मैं इस काम के लिए आया हूँ, तो तुम मुझे गाइड करो मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला के बारे में, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सैयदना अली ने कहा कि वाकई वो तो अल्लाह के पैगंबर हैं और इस तरह। तो फिर वो हज़रत अबू ज़र गिफारी को नबी अलैहिस्सलाम के पास ले गए। नबी अलैहिस्सलाम के पास थोड़ी देर बैठे, उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। और सर इस्लाम क्या कबूल किया, इतना आला दर्जे का ईमान। नबी अलैहिस्सलाम फरमाया तुम अपने कबीले में वापस चले जाओ, जब मक्के में हमारा गलबा होगा या कोई अल्लाह ताला राह निकालेगा, अभी तो जो भी इस्लाम कबूल करता है उसकी फैंटी लगती है, तो मैं कोई ना कोई तुम्हें मतलब बता दूंगा, अभी तुम अपना ईमान पोशीदा रखो, अपने इलाके में चले जाओ।
उनका या रसूलुल्लाह ऐसे नहीं हो सकता। वो जनाब आगे मक्के खाना काबे के अंदर आके उन्होंने कहा मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं। तो मुशरिकीन अरब उन पर टूट पड़े, खूब मारा। हत्ता कि अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, नबी इस्लाम के चचा थे, लेकिन चूंकि बनु हाशिम से थे और बनु हाशिम आपको पता है मुतवल्ली थे काबा शरीफ के, उन्होंने अपने आप को अबू ज़र गिफारी के ऊपर गिरा लिया कि ताकि उनको कोई मारे ना। उन्होंने कहा तुम्हें पता नहीं है कबीला यानी गिफारी कबीले से ताल्लुक रखता है तो इसके कबीले के लोग आके यहाँ पे लड़ाई करेंगे हमसे। क्योंकि कबायली सिस्टम था ना, उसमें यह नहीं देखा जाता था कि उसका मजहब क्या है, पहले नंबर पर देखा जाता है ये हमारे कबीले का है, तुमने हमारे कबीले के बंदे को मारा तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। इसी वजह से आप देखें ना, बनु हाशिम इस्लाम कबूल ना करने के बावजूद नबी इस्लाम की पुश्त में तो खड़े रहे ना। और ये पहले भी होता रहा। कुरान हकीम में आता है ना कि शुऐब अलैहिस्सलाम की कौम क्या कहती है, ऐ शुऐब अगर तेरा कबीला तेरे साथ ना होता कब से तेरा काम कर चुके होते। इसलिए अंबिया डोमिनेंट कबाइल में आते हैं, जो शरीफ नफ्सी वाले होते हैं, जिनमें एक सिस्टम होता है पूरा। तो और फिर जो है ना वो अगले दिन फिर अबू ज़र गिफारी ने इस तरह कलमा पढ़ा, फिर उनकी पिटाई हुई, फिर हज़रत अब्बास ने उनको बचाया और फिर वहां से यानी वो चले गए। ये पूरी हदीस सही बुखारी में है, और बल्कि बुखारी में पूरा एक चैप्टर है अबू ज़र गिफारी के इस्लाम लाने का वाकया। इमाम बुखारी ने अबू ज़र गिफारी का प्रोटोकॉल ये रखा है कि इस्लाम का पूरा चैप्टर बनाया है अबू ज़र गिफारी के इस्लाम लाने का वाकया। बाकी ये दरवेश सिफ्त आदमी थे और दुनिया को 3 तलाकें दी हुई, और ना अक्सर हदीस के रावी अबू ज़र गिफारी, चूंकि उन्होंने नबी इस्लाम को बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व किया था, तो इसलिए वो सहाबा इकराम पे जब दुनिया के खजाने खोल दिए गए और बाज असहाब और बाज ताबईन में उन्होंने जब दुनिया की मोहब्बत में गलबा और अय्याशी का लेवल देखा तो उनसे बर्दाश्त नहीं होता था। उन्होंने तो नबी इस्लाम की सोहबत की हुई थी।
खुदा बेनियाज है जो
वो कहते थे ये देखो यार, हम लोग तो फाके करते थे और हमारा पैगंबर हमें यहां तक तालीमात देता था कि ए अल्लाह मोहम्मद और आले मोहम्मद को बस इतना ही रिज़्क देना कि रूह और जिस्म का रिश्ता बरकरार रहे। ये हदीस बुखारी और मुस्लिम में है। और बुखारी मुस्लिम में हदीस है हजरत उमर को नबी इस्लाम ने डांटते हुए कहा, जब वो चटाई के निशान देखे उनका या रसूलुल्लाह रो पड़े कि कैसर और किसरा तो दुनिया के मजे लूट रहे हैं और आप अल्लाह के नबी हैं, तो आप फरमाया कि तुम इस पे खुश नहीं कि वो दुनिया के मजे लूटें और तुम आखिरत की सादत लूटो। और लगता है उमर तुम पे दुनिया की हकीकत आज भी नहीं खुली। जिन लोगों के सामने ये सारी चीजें थी, जिन लोगों ने नबी इस्लाम का वो पीरियड देखा था, फिर उनको यह भी पता था कि बुखारी मुस्लिम में नबी इस्लाम के जो आखिरी खुतबात में से शुहदाए उहद के ऊपर जो नमाज जनाजा आपने 8 साल बाद पढ़ी और वहां पे आपने जनाजे यानी उधर कब्रिस्तान में खुतबा दिया इबरत के लिए, और उसमें कई चीजें थी। एक तो ये थी कि ये यहाँ पे वो लोग दफन हैं जिन्होंने इस्लाम के लिए कुर्बानी दी है, और उनका फल तुमने खाना है, वो दुनिया से इसी तरीके से गए हैं, कफन भी नहीं दिया गया कई लोगों को। नंबर 2, इसी मैदान में माले गनीमत समेटने की वजह से एक फतह शिकस्त में बदल गई थी, जबकि अल्लाह के नबी भी मौजूद थे, अल्लाह ने इसका भी लिहाज नहीं किया और वो फतह शिकस्त में बदल गई कि उन्होंने माले गनीमत लपेटने में नबी अलैहिस्सलाम की हुक्म उदूली कर दी, तो ताकि बाद में ये मामला ना हो। तो वहां आपका खुतबा बुखारी मुस्लिम दोनों में आपने फरमाया कि, और हजरत उक़बा इब्न आमिर कहते हैं मैंने आखिरी दफा नबी अलैहिस्सलाम को मिंबर पे उसी दिन देखा था। आपने फरमाया कि मैं अल्लाह की कसम अपने हौज़े कौसर को इस वक्त देख रहा हूं, अल्लाह ने दिखा दिया। और आपने फरमाया कि मुझे ये खतरा नहीं है कि तुम मेरे बाद शिर्क करने लगो, लेकिन मुझे डर है कि तुम दुनिया के माल में फंस जाओगे और फिर तुम एक दूसरे को कत्ल करोगे जिस तरह अगली कौमों ने किया, और तुम भी तबाह बर्बाद कर दिए जाओगे जिस तरह अगले। इससे ज्यादा कैसे आप डर सुनाते?
सही बात है।
अब ये सारी चीजें मौजूद थी। आप फरमाया मुझे खतरा यह है कि दुनिया का माल तुम पे खोल दिया जाएगा, अनकरीब कैसर और किसरा के खजाने तुम्हारे पास आ जाएंगे। जो बुखारी मुस्लिम में आता है ना कि नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे अल्लाह ने दो खजाने अता कर दिए, ठीक है, जमीन की खजानों की चाबियां, और जिससे वो बरेलवियों ने कुछ और ही अकीदा बना लिया, उसमें मौजूद है कि कैसर और किसरा के खजाने, यानी आपको बताया गया कि रोमन और पर्शियन अंपायर जो है मुसलमान फतह कर लेंगे यरमूक और कादसिया के अंदर, और मुसलमानों के पास वो दौलतें आ जाएंगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी उसी यानी दुनिया की मोहब्बत का शिकार हो जाएंगे। अब ये सारी बातें हज़रत अबू ज़र गिफारी के सामने थी। हत्ता कि सही बुखारी में आता है कि अबू ज़र गिफारी कहते हैं मुझे दिन याद है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अबू ज़र वो ओहद पहाड़ देख रहे हो? तो कहते हैं मैंने ओहद पहाड़ की तरफ देखा और मैं ये सोच रहा था कि अभी मुझे आप किसी काम के सिलसिले में वहां भेजेंगे। दिन का वक्त था, तो मैं अपने जहन में ये अंदाजा लगाना शुरू कर दिया कि कोई काम बताएंगे तो मैं ये पहुंच के वापस कितनी देर में आऊंगा। लेकिन आपने ये बात नहीं करनी थी। आपने फरमाया कि अगर ये सारा पहाड़ जो कई किलोमीटर्स पे फैला हुआ है, आज भी वो पहाड़ मौजूद है मदीना शरीफ में, मस्जिद नबी से भी नजर आता है, और जो शुहदाए उहद का कब्रिस्तान है उसकी बिल्कुल बैक साइड पे कई किलोमीटर्स पे फैला हुआ, अगर ये सारा सोने का हो तो आप अलैहिस्सलाम फरमाया कि मैं सब का सब अल्लाह की राह में फौरन शाम से पहले खैरात कर दूं,
वाह।
अपने पास मैं 2 या 3 दिनार ही रखूं सिर्फ, यानी जो टोटल जिंदगी गुजारने के लिए सब खैरात कर। अब मुझे बताएं, जिन लोगों ने ये अबू ज़र गिफारी रावी, जिन लोगों ने ये हदीसें हुजूर से सुनी हुई थी, जब वो ये देखते थे कि रोमन और पर्शियन अंपायर के गिरने के बाद जब मुसलमानों के पास खजाने आए हैं और हजरत उस्मान के दौर में लोगों के लाखों रुपए आज के वजीफे लग गए हैं घर बैठे, वो भी उन्हीं अय्याशियों में पड़ गए, तो उनको ये चीजें हजम नहीं होती थी। तो ये शाम हिजरत कर गए थे। नबी अलैहिस्सलाम ने पहले ही कहा था, अल-मुस्तदरक हाकिम में तो डिटेल मौजूद है।
आखिर तुम कौन हो?
कल मैं कौन होऊंगा मालूम नहीं, मगर आज मैं बुतकदे में इब्राहिम हूं।
ताज्जुब है तुम जैसे रसूल के सहाबी पर। मुस्लिमीन के दारुल खिलाफत को बुतकदे से ताबीर करते हो।
मुझे जरा बराबर भी शक नहीं है, जबकि मेरे सामने ही वो जाली हदीस बनाई जाती रही। अब कद्दू खरीदने पर किसको जन्नती बनाओगे? मैं तुम
यहाँ पे मैं आपको ज़िम्नन बता दूं, अक्सर लोग सहाबा कराम के हालात वाक़यात के बारे में पूछते हैं, मतलब पूरी पूरी जिंदगियां लग जाएं तो वो वाक़यात बयान करता रहे इंसान, ख़त्म नहीं होते। इसमें तीन बड़ी किताबें हैं जो यानी अहले सुन्नत के आइम्मा ने लिखी हैं। उसमें जो टॉप ऑफ the list किताब है वो है उसदुल गाबा, इमाम इब्न असीर अल मुतवफ़्फ़ा 630 हिजरी ने 8000 सहाबा के हालात वाक़यात जमा किए हैं। इसके अंदर ये उर्दू में तर्जमा हो चुका है शरह के साथ। इसकी शरह लिखी है अल इसाबा इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने, अल मुतवफ़्फ़ा 852 हिजरी। 8000 सहाबा के हालात वाक़यात, ये सबसे बड़ा ज़ख़ीरा है हमारे पास। उसदुल गाबा की शरह अल इसाबा, और एक और किताब है इमाम इब्न अब्दुल बर अल मुतवफ़्फ़ा 463 हिजरी अल इस्तियाब, उनकी किताब है, वो अभी उर्दू में ट्रांसलेट नहीं हुई है।
नाम तो बहुत बड़े बड़े हैं,
तगड़े भाई।
और इसके अलावा फ़ज़ाइल सहाबा जो चैप्टर है बुखारी में, मुस्लिम में, वो आपको चंद एक वाक़यात मिलेंगे।
हमसे बोले भी नहीं जाएंगे।
डिटेल्ड आपको अल मुस्तदरक लिल हाकिम में जो चौथी और पांचवी जिल्द है ना, जो उर्दू तर्जमे वाली बरेलवियों ने छापी है, वो तो सारी है ही सहाबा किराम के बारे में और डिटेल्ड हालात हैं। अबू ज़र गिफारी के बारे में भी आपको ऑलमोस्ट जितनी मैं हदीसें बयान कर रहा हूं आपको मिल जाएंगी उसमें। उसमें ये हदीस नबी अलैहिस्सलाम ने, यानी ये हदीस है अल मुस्तदरक लिल हाकिम में सही सनद से कि फरमाया आप अलैहिस्सलाम ने कि अबू ज़र तेरा क्या हाल होगा जब तू भूसा लोगों में रह जाएगा, और आपने यूं उंगलियां डाली। और अबू ज़र गिफारी का इंतकाल 32 हिजरी में हुआ है, हजरत उस्मान के दौर।
ये बात अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस के बारे में नहीं कही थी
वो भी है, वो तो सही बुखारी में है। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस को नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि तू भूसा लोगों में रह जाएगा।
इनके बारे।
सेम अल्फाज हजरत अबू ज़र गिफारी के बारे में हाकिम में है। आप मुस्तदरक हाकिम का चैप्टर खोलें, वो तो यज़ीद के दौर तक गए थे ना, ये हजरत उस्मान गनी के दौर में फौत हुए। यानी हज़रत उस्मान गनी बुरे नहीं थे नऊज़ुबिल्लाह, यानी उनके दौर में अय्याशी का लेवल लोगों का ये हो गया था। तो ये यानी उसमें फिर हदीस में अल्फाज आए नबी इस्लाम से, फिर उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह मैं क्या करूं, तलवार उठा लूं? आप फरमाया सब्र करना और अपनी जुबान से तुम हक बात की तलकीन करते रहना। फिर आपको हाकिम में मिलेगा, नबी इस्लाम फरमाया कि अनकरीब तुम्हें मदीने से निकाल दिया जाएगा, शाम चले जाओगे वहां से भी निकाल दिया जाएगा। और सर एक बड़ी दर्दनाक हदीस है अबू ज़र गिफारी के पास, वो हाकिम में ही है, अल मुस्तदरक हाकिम में। हाँ हाँ, ग़ज़वा तबूक आपको पता है एक ऐसा ग़ज़वा था जिसमें जो शिरकत नहीं करेगा वो मुनाफिक डिक्लेयर होगा, कुरान में फतवा आ गया था। इससे पहले कभी नफीर आम नहीं थी, ये पहला और आखिरी मौका था, क्योंकि रोमन एम्पायर से टकराना था, सुपर पावर थी दुनिया की, 1.5 लाख की फौज लेके कैसरे रोम बॉर्डर पे आ गया था अरब के। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अनाउंसमेंट की कि भाई अब सब ने जाना है, जो नहीं जाएगा मुनाफिक शुमार होगा, इल्ला ये कि किसी के पास रिसोर्सेज ना हो, या कोई मरीज हो, या कोई औरत हो, या कोई माजूर हो। मुनाफिकीन आके बहाने कर रहे थे, कुछ सादा लोग मुसलमान भी उसका हिस्सा बन गए। बुखारी मुस्लिम में 3 असहाब की तौबा का वाकया भी मौजूद है, वो भी मेरी वीडियो रिकॉर्डेड है। तो काब बिन मालिक की रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम। कुछ लोग जो है वो यानी अपने उन मामलात की वजह से कुछ पीछे भी रह गए। तो अल-मुस्तदरक हाकिम में आता है कि सहाबा कराम कहते हैं कि हम नबी अलैहिस्सलाम के साथ सफर पे निकले ना जब, तो नबी अलैहिस्सलाम को आके कोई बताता था, कहता था या रसूलुल्लाह वो जो फलां बंदा था ना वो भी कोई नहीं आया, पीछे रह गया। तो आप अलैहिस्सलाम परवाह नहीं करते थे। फिर बताया गया या रसूलुल्लाह वो भी कोई नहीं, यानी जेड़े नारे मारते सन उच्चे उच्चे, ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਏਗਾ ਸਰ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪੱਕਾ ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਹੈ ਬੇਲੀ ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ। तो हुजूर अलैहिस्सलाम को लोग ना फीडबैक देते या रसूलुल्लाह वो भी गायब है, वो भी नहीं आया। अब 30,000 के लश्कर में आपने कोई रिकॉर्ड तो नहीं रखा था, रजिस्टर था, लेकिन किधर 30,000 बंदों में किधर कोई रख सकता है साहब इस तरह। या रसूलुल्लाह वो भी रह गया, वो भी। तो हुजूर अलैहिस्सलाम कहते ठीक, आप फरमाते थे अल्लाह चाहेगा तो आ जाएगा, नहीं आएगा तो नहीं आए। तो किसी ने कहा कि वो अबू ज़र गिफारी भी पीछे रह गया आया, और अबू ज़र को उसके ऊंट ने रोक लिया। ऊंट ही नहीं उठ रहा था ना सर, वो आपको गाड़ी तो नहीं है ना जो स्टार्ट कर लेंगे आप, ऊंट चलने से इनकार कर दें वो कर सकता है। और सर सफर कितना है? 700 किलोमीटर, 700 किलोमीटर का रेगिस्तानी सफर आज के दौर में भी करना मुश्किल है। साइकिल पे नहीं आप कर सकते, पैदल तो आप सोच भी नहीं सकते, ऊंट के बगैर कैसे हो सकता है? जिसमें आपको ऊंट इसलिए भी जरूरी है कि उसके ऊपर आपने सामान लादना है, पानी नहीं रास्ते में पीना, रेगिस्तान। तो अबू ज़र गिफारी कोशिश करते रहे किस तरीके ऊंट, इसी दौरान काफिला निकल गया आगे, तो वो ऊंट उठा ही नहीं है। तो हज़रत अबू ज़र गिफारी ने अपना सामान अपनी पीठ पे लाद लिया, पैदल चल पड़े रेगिस्तानी सफर। हाकिम की रिवायत है कि हमने देखा दूर से एक अकेला शख्स आ रहा है जिसकी पीठ के ऊपर बोरा लदा हुआ है।
तो नबी अलैहिस्सलाम की आप मोहब्बत देखें, आपने फरमाया कि तू अबू ज़र हो जा, यानी जो आने वाला शख्स है तू अबू ज़र हो, यानी हुजूर ने ख्वाहिश का इजहार किया। आपको नजर तो नहीं आ रहा था ये कौन आ रहा है, आपकी मोहब्बत, आपको पता था अबू ज़र गिफारी नहीं रह सकता पीछे। तो सहाबा कहते हैं आपने फरमाया तू अबू ज़र हो जा, तो सहाबा कहते हैं थोड़ी देर बाद जब वो करीब आए तो हमने पहचान लिया अबू ज़र गिफारी हैं। तो जब हमने पहचान लिया ना, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनके पहुंचने से पहले आपने फरमाया अबू ज़र को देखो, अकेला आ रहा है, अकेले ही दुनिया से जाएगा और क़यामत दिन भी अकेला उठाया जाएगा। दुनिया से क्या कह रहे गए, सही बुखारी में आता है कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में चुके, ये इस हदीस का भी कुछ हिस्सा बाकी है, मैं बाद में बयान करूँगा, पहले मैं इसको कंक्लूड कर लूँ कि सही बुखारी में आता है कि हज़रत अबू ज़र गिफारी शाम चले गए थे। वहां पे चूंकि गवर्नर थे हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो कुरान की वो जो सूरह तौबा की आयात है ना, तो हज़रत मुआविया कहते थे ये तो अहले किताब के बारे में आयात नाजिल हुई है, तो वो कहते थे नहीं ये सब के बारे में है। अब शरई हुक्म यह है कि माल आप जोड़ सकते हैं अगर आप ज़कात दे रहे हैं, लेकिन ये पसंदीदा नहीं है, तरीके नबूवत ये नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम नहीं जोड़ सकते थे, पूरी जिंदगी ज़कात देने की नौबत नहीं आई है, हालांकि खुमुस मिलता था, खैरात करते थे। अबू ज़र गिफारी का झगड़ा यह था कि तुम तो नबी के सहाब हो, तुम लोगों को ये ज़ेब ही नहीं देता कि तुम लोग इस तरह के महल्लात में रहो और इस तरह माल जोड़ो। तो अब चूंकि सीनियर सहाबी थे, इनको हाथ डालना भी आसान नहीं था। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इससे ज्यादा सच्चा इंसान ही कोई नहीं। तो हज़रत मुआविया ने खत लिखा हज़रत उस्मान को कि जी इस बंदे से मेरी जान छुड़ाए ना, इसको आप वापस बुलाएं। हज़रत मुआविया ने जब खत लिखा तो हज़रत उस्मान ने इनको कहा तुम मदीना शरीफ वापस आ जाओ।
जान लो कि हर दिन दो फरिश्ते आसमान से जमीन पर आते हैं, एक राह खुदा में खर्च करने वाले के हक में दुआ करता है कि खुदाया इसे अजर अता कर, और दूसरा फरिश्ता लानत भेजता है कि इसने मालो सरवत जमा किया है, इसको नाबूद फरमा।
मदीना शरीफ जब ये वापस आए तो सही बुखारी में आता है कि लोगों का जमघटा लग गया अबू ज़र गिफारी के गिर्द। लोगों को पता था ये तो बड़ा ज़ुहद वाला बंदा है।
तो अबू ज़र गिफारी वही हदीसें सुनाया करते थे कि हुजूर ने फरमाया ये पहाड़ सोने के बराबर हो तो मैं खैरात कर दूंगा, जबकि बाकी साहब कहते थे कि माल जोड़ना जायज है अगर ज़कात कोई देता रहे। वो ये कहते थे कि यार ये तुम लोगों को तो ज़ेब नहीं ना देता, यार तुम लोग तो ये बातें ना करो, तुम लोग नबी की सोहबत याफ्ता हो, तुम लोगों को तो ज़ुहद होनी चाहिए तुम लोगों की जिंदगी में। अब लोगों का हुजूम उनके गिर्द लग गया और फिर हज़रत उस्मान ने उनको खलीफा वक्त बुलाया और कहा कि यार तू खुद ही मदीना शरीफ छोड़ के यहां से चला जा, तेरी वजह से फितना खड़ा हो। हज़रत उस्मान ने कहा मैंने तो नबी अलैहिस्सलाम से सुना था कि हुक्मरानों की इताअत करना, सब्र कर लेना। तो एक ज़बदा नामी का एक गांव था मदीना शरीफ के पास, शहर से हट के, तो वो फिर वहां पे हिजरत कर गए। आप देखें रिवेंज कैसा था, लोग कितने डरे हुए थे कि अबू ज़र अपनी बूढ़ा शख्स 80-90 साल का बाबा अपनी एक बुढ़िया बीवी को लेके इस उम्र में शहर बदर हो रहा है अकेला। आज नहीं आप सोच सकते किसी जगह आप अकेले जाके पड़ाव करें, किसी बियाबान के अंदर, रेगिस्तान के अंदर। उस जमाने में आप सोच रहे, आजकल भी आप मदीना शरीफ के गिर चले हैं तो आप वहां नहीं एक रात भी नहीं गुजार सकते। तो कोई शख्स हज़रत अबू ज़र गिफारी को सी ऑफ करने नहीं आया सिवाय हज़रत अली के, और वो भी मदीने की बाउंड्री तक आए। उनको पता था उनके स्टांस के बारे में। और हज़रत अली ने उनको जब सी ऑफ किया तो कहा कि मैं चूंकि हुक्मरान वक्त की इताअत का पाबंद हूं, मैं मदीने की बाउंड्री से बाहर नहीं जाऊंगा। अगर मुझे कोई इस तरह का यानी हुक्म इजाज़त मिल जाती तो मैं तेरे साथ जाता। ईरान वालों ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम के ज़िंदगी के आखिरी 10 साल के ऊपर एक फिल्म बनाई है, इमाम अली अलैहिस्सलाम। उसमें अबू ज़र गिफारी के सारे वाक़यात उन्होंने फिल्माए हैं, देखने वाले। जब मौला अली छोड़ने आते हैं, फिर जो उनकी डिबेट्स होती हैं मदीना शरीफ में लोगों के साथ, वो सारी उन्होंने वीडियो में फिल्मा दी। फिर ये चले गए। हाकिम की रिवायत में आता है अबू ज़र गिफारी की मौत का वक्त करीब आ गया, सिर्फ बीवी है पास।
जो तुझे कफन दे के दफनाएगा और जनाजा भी पड़ेगा। तूने फिक्र नहीं करनी, जब मैं मर जाऊं तो मेरी लाश को चौराहे पे रख देना गुजरगाह में, जो यानी मदीना की तरफ रास्ता आता था गांव एरिया से गुजर, अल्लाह मेरा बंदोबस्त कर दे। वही हुआ कि उनके मरने के बाद मुसलमानों का एक काफिला दूर से आ रहा था, तो उसी मुस्तदरक हाकिम की हदीस में आता है कि सर काफिला भी सुने फिर कौन है, अब्दुल्ला इब्न मसूद। अबू ज़र गिफारी भी ज़ुहद के इमाम, इब्न मसूद भी ज़ुहद के इमाम, अबू दरदा भी ज़ुहद के इमाम। इब्न मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु जब वहां पे रुके, उनको तो नहीं पता था ये कौन है, तो उन्होंने कहा बीबी क्या हुआ? उन्होंने कहा मेरा खामंद मर गया है। उनका ये कौन है? तो उन्होंने कहा अबू ज़र गिफारी। अब्दुल्ला इब्न मसूद की चीख निकल गई, चीख मारी उन्होंने, उनका वाह, अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि अबू ज़र अकेला आ रहा है तबूक के मौका पे, दुनिया से भी अकेला जाएगा और क़यामत वाले दिन भी अकेला उठाया जाएगा। यानी अब उसी सरजमीन से ही उसने उठना है ना, हर बंदे ने अपनी कब्र से उठना है। यानी वो मुसलमानों के कब्रिस्तान में भी दफन नहीं। एक ये जो मजार मजार की रट लगाए फिरते हैं, मैं इनसे पूछता हूं तुम्हारे बाबों की क्या औकात है, अबू ज़र गिफारी का मजार दिखाओ कितना। जो इस रुए अर्ज पे नीली छतरी के नीचे सच्चा तरीन इंसान जिसको अल्लाह के नबी कह रहे हैं, उसका कोई मजार नहीं है। गरीबुल मतनी में मरा है, उसकी कब्र भी ऐसी जगह है जहां मुसलमानों के पास कब्रें भी कोई नहीं है। एक रेगिस्तान में अकेली कब्र है, उस कब्र का भी किसी को नहीं पता, उस पर कोई मजार भी नहीं है। और क़यामत दिन भी अकेला उठाया जाएगा, यानी क़यामत तक वहां पे कोई कब्रिस्तान भी नहीं बनेगा। ज़ाहिर नबी अलैहिस्सलाम की यह भी खबर है, तो क्या वो नाकाम हो गया? अगर मज़ारात ही दलील है कामयाबी की, तो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने उनको गुस्ल दिया, कफन दिया और दफना दिया। ये पूरी डिटेल्स आपको अल-मुस्तदरक हाकिम में मिल जाएगी। तो अबू ज़र गिफारी उन चंद शख्सियात में से हैं जिनमें पूरी उम्मत का इत्तफाक है उनकी नेकोकारी के ऊपर।
शिया भी इनको बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, अहले सुन्नत भी देते हैं, सूफिया के हां भी इनको इमाम माना जाता है ज़ुहद की वजह से। आप तसव्वुफ की जितनी किताबें पढ़ें, चाहे इमाम गजाली की हो, रसाला कुशैरिया पढ़ें और लोगों को भी पढ़ना शुरू करें, तो अबू ज़र गिफारी आपको ज़ुहद के इमाम के तौर पे मिलेंगे कि उनकी ज़िंदगी में यानी ये ज़ुहद था, उन्होंने किस तरह की ज़िंदगी गुजारी। सर लोग मजमों में मरते हैं, उनको याद कोई नहीं करता, और अबू ज़र गिफारी को आज भी दुनिया याद कर रही है, हम भी याद कर रहे हैं रदी अल्लाह ताला अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन हमें ऐसे नेकोकार लोगों का साथ नसीब फरमाए, आमीन।
भाई ये वीडियो थी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल थी, बहुत ज़्यादा इमोशनल थी।
सच में
अबू ज़र गिफारी के बारे में बताया गया था कि वो एंड में मरे ही थे, मतलब बहुत सारी चीज़ें थी वीडियो के अंदर। और इन्होंने बीच बीच में मूवीज़ के भी पार्ट दिखाए थे, वो मूवीज़ का भी क्लिप दिया था। यार बहुत इमोशनल स्टोरी थी, जो कि मतलब उनके साथ हुआ था वो गलत हुआ था, लेकिन नहीं होना चाहिए था।
बहुत बहुत मस्त
लेकिन जो चीज़ें लिखी जा चुकी हैं वो तो होती ही रहती हैं, आप लोगों को पता ही है गाइस।
होती रहती
बहुत अच्छा वीडियो था। हमेशा मोहम्मद अली मिर्ज़ा भाई का हम वीडियो देखते हैं, हमेशा हमको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है।
औसम एकदम एकदम, हाँ
I know we are Hindus and ये मुस्लिम हम वीडियोस देखते हैं, और हम यार अपने चैनल से ऐसा कभी भी कोई हेट नहीं फैलाते। हम यार सबको मानते हैं, अपने धर्म को भी मानते हैं, सबकी इज्जत करते हैं। तो गाइस बहुत अच्छा वीडियो था, आपको सीखने को कहाँ से मिल रहा है बस वो चीज़ डिपेंड करती है।
सही बात।
बहुत अच्छी चीज़ थी गाइस, होपफुली आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को और शेयर करें दोस्तों के साथ, उनको बताएं कि ऐसे reaction videos आप देखने के लिए reaction baba चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए।
लाइक जरूर करें यार, सब्सक्राइब करें यार,
और गाइज हमको कमेंट करके ज़रूर बताना कि और कैसे reaction videos आपको चाहिए, हम आपके लिए ज़रूर बनाएंगे।
ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियो सजेस्ट किया कीजिए यार हमारे लिए।
तो आज के रिएक्शन हम यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट और किसी अच्छे रिएक्शन में। तब तक के लिए guys thank you so much for watching, tata bye bye, take care guys, see you guys.
Take care guys, see you guys.